कि वास्तव में संस्कार जन्मजात होते हैं और ये अच्छी संगत का ही परिणाम होते हैं जो व्यक्ति के अंदर आते हैं। तो ये कहानी आधारित है एक हमारे जो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे हुए हैं TN Seshan, उन्होंने अपनी आत्मकथा में इस कहानी का उल्लेख किया हुआ है, उसी के ऊपर आधारित है। छोटी सी कहानी, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। कहानी के अंदर थोड़ा भी आपको लगे कि वास्तव में अच्छी कहानी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए, मैं कहानी पढ़ना प्रारंभ करती हूँ। एक बार जब TN Seshan गए अपने परिवार के साथ में छुट्टियां मनाने के लिए जा रहे थे उत्तर प्रदेश, तो उनके साथ में उनका परिवार भी था, मतलब फैमिली भी थी, बच्चे भी थे, उनके साथ में जा रहे थे। और रास्ते में उन्होंने देखा कि पेड़ों पर गोरैया के कई सुंदर घोंसले बने हुए हैं। यह देखते उनकी पत्नी ने अपने घर को, दीवारों को सजाने के लिए क्या कहा कि गोरैयों को दो घोंसले लेने की इच्छा व्यक्त की। उन्होंने शेषन साहब से कहा कि मुझे दो गोरैया के चाहिए, गोरैया के दो क्या चाहिए, घोंसले चाहिए। तो उन्होंने कहा, अब जो साथ चल रहे थे सुरक्षा गार्ड, जो पुलिसकर्मी TN Seshan साहब के साथ में चल रहे थे, उन्होंने वहां पर चरा रहे एक मवेशी चरा रहे बच्चे को देखा और उसको कहा कि जा करके तुम लेकर के आ जाओ, दो घोंसले लेकर के आओ। और उनको उसको बुलाया और उसको कहा, ऐसा आदेश दिया उनको। जो बच्चा ने उनको देखा, बड़े गौर से देखा, TN Seshan साहब को देखा, उनके परिवार को देखा, उनकी पत्नी को देखा, सुरक्षा गार्डों को देखा। और शेषन साहब ने उस बच्चे को कहा कि मैं मैं जब तुम लेकर आओगे, गोरैया के जो घोंसले लेकर आओगे तो उसके लिए मैं तुम्हें दस रुपये दूंगा। बच्चे ने मना कर दिया, इनकार कर दिया कि भाई नहीं, मैं तो घोंसला नहीं लेकर के आऊँगा। TN Seshan साहब ने उसे और लालच दिया कि चलो मैं तुम्हें पचास रुपये दूंगा, तब लेकर के आ जाओ। लड़के ने फिर भी हामी नहीं भरी। अब पुलिस वालों ने उसको धमकाया, अपना जोर आजमाइश की कि भाई देखो, अगर तुम नहीं लेकर आए तो साहब तो जज हैं, तुमको गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे अगर तुमने इस बात को नहीं माना। तो लड़का बहुत संस्कारों के साथ में, बहुत आदर के साथ में, बहुत विनय भाव के साथ में गया, शेषन साहब के समक्ष गया और उनको कहा, साहब मैं ऐसा कर ही नहीं सकता, उन घोंसलों में गोरैया के छोटे छोटे बच्चे हैं, अगर मैं आपको दो घोंसले दे दूं तो जो गोरैया अपने बच्चों के लिए भोजन की तलाश में बाहर गई हुई है, वो जब वापस आएगी और बच्चों को नहीं देखेगी तो बहुत दुखी होगी, जिसका पाप मैं अपने सर नहीं ले सकता। ये सुनकर के शेषन साहब एकदम दंग रह गए। और ये देख करके, ये सुन करके शेषन साहब को लगा कि वास्तव में संस्कार क्या चीज़ होती है, आत्मीयता क्या चीज़ होती है, ममत्व क्या चीज़ होती है। तो उन्होंने इसको देख करके अपनी आत्मकथा में लिखते हैं कि मेरी स्थिति, शक्ति और आईएएस की डिग्री सिर्फ उस छोटे अनपढ़ मवेशी चराने वाले लड़के द्वारा बोले गए शब्दों के सामने पिघल गई। पत्नी द्वारा घोंसले की इच्छा करने और घर लौटने के बाद मुझे उस घटना के कारण अपराध बोध की गहरी भावना का सामना करना पड़ा। तो इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, यही शिक्षा मिलती है कि जरूरी नहीं कि शिक्षा और महंगे कपड़े मानवता की शिक्षा दे ही दे।
यानी कि हम पढ़ लिख गए, हमने बहुत अच्छे कपड़े पहन लिए, अंग्रेजी कपड़ों को धारण कर लिया, सभ्य कपड़े पहन लिए और हमें लगा कि नहीं हम मानव बन गए, हमारे अंदर इंसानियत है। बिल्कुल नहीं, ये केवल आती है संस्कारों से। जो हमारे भीतर संस्कार जो पनपते हैं उन संस्कारों से ही आती है। और दया, करुणा, दूसरों की भलाई का भाव, छल कपट ना करने का भाव मनुष्य के परिवार के बुजुर्गों द्वारा दिए गए संस्कारों से और अच्छी संगत से आते हैं। जब घर में जो बुजुर्ग विद्यमान हैं, जो हमेशा करुणा की शिक्षा देते हैं, दया की शिक्षा देते हैं, परोपकार की शिक्षा देते हैं, अगर वही बुजुर्ग हमें अच्छी शिक्षा देंगे तो हमारे अंदर भीतर जो संस्कार होंगे वो अच्छी तरीके से पनपेंगे, बहुत अच्छी तरीके से रहेंगे। और यही अगर वो संस्कार अच्छे नहीं मिलेंगे तो वास्तव में जो अंदर की आत्मीयता है वो धीरे धीरे मरने लगेगी। तो इस कहानी से हमें यही प्रेरणा मिली कि वास्तव में जो संस्कार है वो अच्छे होने चाहिए और संगति जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए। संगति अच्छी होगी तो वास्तव में जो गुण होंगे वो अच्छे ही आएंगे और बुरी संगति आए होगी तो अच्छे गुण आने का प्रश्न ही नहीं उठेगा। तो आज की कहानी कैसी लगी, क्या प्रेरणा मिली आपको, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। बोलने का ढंग कैसा लगा ये भी प्लीज़ बताइएगा। आज के लिए धन्यवाद, नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करना ना भूलें। शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।